तो attack on titan के टेंथ और इलेवेंथ एपिसोड की एक ही वीडियो के अंदर चर्चा करने का मैंने फैसला किया, क्योंकि यार टेंथ एपिसोड जब मैंने देखा था तो इसके अंदर final season का जो टेंथ एपिसोड है तो उसके अंदर भाई साहब इतना ज़्यादा झमेला था, लड़ाई नहीं थी, ज़्यादा ज़्यादा कन्वर्सेशन थी कि हाँ क्यों हुआ, क्या हुआ, प्लान क्या था, तो इन सब चीज़ों के बारे में बात हो रही थी। उसमें बहुत ज़्यादा दिमाग खराब हो गया था। मैंने सोचा यार इसके ऊपर तो क्या वीडियो बनाई, जब एक और एपिसोड देख लेंगे तो पूरी की पूरी जो कहानी, थोड़ी बहुत जो कहानी पूरी तो क्या, जो थोड़ी बहुत कहानी हमारे सामने आती है उसके बारे में चर्चा कर लेंगे। और जो इलेवेंथ एपिसोड जो देखा है यार, उसकी एक चीज़ जो मुझे सबसे ज़्यादा पसंद आई, इनके मेकर्स ने कैसे कहानी में जो करेक्टर है उनको कैसे इंटरलिंक किया, वो कमाल की चीज़ है। खैर अपना दिल को थाम कर रखो, थोड़ी देर में इस चीज़ को मैं क्लियर कर दूंगा। तो सबसे पहले हम बात करेंगे एपिसोड टेन की, जहां पर एरन का यार इस इंसान का बहुत ज़्यादा खतरनाक हैवान वाला रूप हमारे सामने आया है। मतलब इतना ज़्यादा चेंजेस आ जाएगा ये कभी सोचा ही नहीं था। हाँ मैंने सुना था कि यार एरन में बहुत ज़्यादा चेंज आएंगे, लेकिन इतने ज़्यादा लेवल के यार इवन उसके अंदर इतना ज़्यादा चेंज आ गया कि वो अपने ही लोगों के खिलाफ लड़ने के लिए उतावला हुआ बैठा है। मतलब जहाँ पर हाँ जी एक सीन आता है जिसमें हाँ जी एरन से बात करने जाती है और वो एरन जो है वो हाँ जी को ही धमका देता है कि तुमने क्या सोचा है, मुझे जब जेल में बंद रख रखा है तो मैं इस जेल को तोड़ नहीं सकता, मेरे पास अब ज़्यादा पावर है। तो ये वाली जो चीज़ वो कहता है यार, ऐसा लगता है कि यार किस चीज़ से तुम्हें इतनी ज़्यादा नफरत होगी अपने लोगों से, किस चीज़ को लेकर तुम इतने ज़्यादा नफरत हो। हाँ मानते हैं कि इंसिडेंट हुआ था जहां पर एरन की मां को एक टाइटन कहा गया था उसकी आंखों के सामने, और उसके जो लोग हैं वो बहुत ज़्यादा जो मरे थे वहां पर, ये सबके साथ हुआ था। और इसका मतलब ये नहीं कि अपने ही लोगों के साथ लड़ाई पे आ जाओ। तो ये वाली चीज़ मुझे कुछ समझ नहीं आई कि यार इतना ज़्यादा चेंजेस कैसे हो रहा है उसके अंदर। एपिसोड टेन में मिकासा की भी थोड़ी बहुत इंपॉर्टेंस वहां दिखाई गई है, और जो हिस्टोरिया है, जो रानी है, उसकी भी कुछ एक प्लान में कैसे उसको काम करेगी उसके बारे में, और जैक का क्या प्लान है उसके बारे में थोड़ी बहुत चर्चा की गई है। अब देखो यार इनके क्या प्लान होने वाले हैं, आगे क्या कहानी चलने वाली है, कौन किसके साथ है, कौन किसके साथ नहीं है, उनके प्लान कैसे होंगे, तो इन सब चीज़ों के बारे में सच में यार अगर मैं बात करूं तो मेरा दिमाग मतलब फटने को हो रहा है। कौन कहाँ है, क्या कर रहा है, कुछ नहीं पता यार, कब अगले पल कोई चीज बदल जाए किसी को कुछ नहीं पता। कौन बुरा है कौन कम बुरा है, ऑब्वियसली बुरे तो दोनों ही तरफ के लोग हैं, किसी ने भी कोई भलाई का काम नहीं कर रखा है, हर किसी ने निर्दोष लोगों की जान ले रखी है। तो मैं तो ये नहीं कहूंगा कि हाँ एक साइड अच्छे हैं एक साइड बुरे, दोनों ही साइड ज़्यादा हैं वो बुरे हैं, मतलब बुरे क्या दोनों के दोनों बुरे हैं, बट अब देखने वाली बात है कि कौन कम बुरा है, यही देख सकते हैं हम तो। और एक चीज़ जो ओनी ने बात बोली थी एरन के बारे में कि जब वो बताने आया था एयरशिप में, जब साशा को गोली लगी थी और साशा की डेथ हो गई थी, तो एरन को जब उसने बताया कि हाँ यार साशा की डेथ हो गई है, तो जब एरन के फेस के ऊपर स्माइल थी, ये बात जब मैंने सुनी कि भी हाँ उसने ये चीज़ नोटिस की है कि एरन के फेस पर स्माइल थी साशा की डेथ को लेकर, तो यार इतनी ज़्यादा उसके अंदर हैवानियत भरी हुई है यार, इतना ज़्यादा गुस्सा है उसके अंदर, वो मतलब कौन से कहाँ जा रहा है कुछ नहीं पता चल रहा। और अब अगर इलेवेंथ एपिसोड की बात करूं तो जिसमें ज़्यादातर फोकस किया गया है गाबी और फाल्को के ऊपर, ज़्यादातर फोकस वैसे गाबी के ऊपर किया गया है, उसके अंदर इतना ज़्यादा गुस्सा दिखाया गया है। भाई साहब अगर तुम इसको कंपेयर करो एरन और गाबी को दोनों को, तो गाबी के अंदर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा है। इसके पास अगर पावर होती तो भाई ये पूरे पैराडाइज आइलैंड पे आतंक मचा देती। और जब ये जेल तोड़कर जाती है तो कुछ लोगों से, पैराडाइज के आइलैंड के लोगों से जब मिलती है तो इसमें इतनी ज़्यादा नफरत है कि उनके लोगों के द्वारा बनाया गया खाना तक भी ये नहीं खाना चाहती। और यहाँ पर भाई साहब जो मैंने स्टार्टिंग में जो बात बोली थी कि कहानी को कैसे इन्होंने इंटरलिंक किया है, करेक्टर को कैसे इन्होंने इंटरलिंक किया है, वो अब यहाँ पर मैं बताऊँ तो एक लड़की है जो इन दोनों की मदद करती है, गाबी और फाल्को की, इनको इनके लोगों के बीच भेजने की। और ये जो लड़की है वो इंस्पायर है एक ऐसी लड़की से जिसने कभी इसकी जान बचाई थी पुराने सीजन्स में। जब ये कहानी दिखाई जाती है कि वहां पर इसने एक ऐसी लड़की से इंस्पायर हुई है जिसने कभी इसकी जान बचाई थी, और उस लड़की का नाम है शाशा। मतलब ये कहती भी है कि वो शाशा जिंदा भी नाम नहीं लेती, कहती है कि यार वो लड़की जिंदा होगी, मैं उससे मिलूंगी। तो ये जब वो बात बोलती है तो वहां पर ऐसा फील होता है कि यार एक ऐसी लड़की जो शाशा से इंस्पायर है वो फाल्को और गाबी को उनके लोगों के बीच भेजना चाहती है, और जहां पर गाबी वही लड़की है जिसने शाशा को गोली मारी है। तो ये वाली जो चीज उन्होंने दिखाई है, मैं कहूंगा यार मेकर्स ने कमाल कर दिया है। वैसे इलेवेंथ एपिसोड में एरन को जेल में डाल दिया गया, ये बात लोगों को पता चल गई है, कुछ आर्मी के लोगों ने ही बाहर के लोगों की बात बता दी है। अब आर्मी में कुछ लोग जो है वो एरन को सपोर्ट कर रहे हैं कि यार इसी इंसान की वजह से हम एक फाइट जीत पाए हैं और यही एक इंसान है जो हमको आगे लीड कर सकता है। तो कुछ देखा जाए तो कि हाँ आर्मी के अंदर कुछ लोग एरन को सपोर्ट करते हैं, वहीं एरन कुछ लोगों के लिए खतरा बन गया है। अब देखो यार कहानी उस मोड़ पर आ गई है कि जिनको attack on titan बहुत ज्यादा पसंद है, ऑब्वियसली जिन्होंने मांगा पढ़ रखी है उनको, जो अब तक ये attack on titan के सारे सीजन देख चुके हैं, तो उनके दिल में बेशक एक बहुत खास जगह बना के रख लिया है, वैसे मेरे दिल में बना के रख लिया। तो अब मैं नहीं चाहता कि आने वाले टाइम के ये जो जो एपिसोड अब आने वाले बहुत एक नाजुक मोड़ पे पहुंच चुके हैं कि यार ऊंच नीच हो जाए, कहीं बुरा लग जाए। अब सच में यार कहानी एकदम से पलट गई है। क्या हो रहा था पहले फर्स्ट सेकंड थर्ड सीजन में, अब फोर्थ सीजन में एकदम से कुछ अलग ही होने लग गया है। कोई कहानी का किस मोड़ पे जा रही है कुछ नहीं पता चल रहा। अब प्रिडिक्ट करना कि आने वाले एपिसोड में क्या होगा, यार ये तो बेवकूफ़ी हो जाएगी कि यार बस अब तो इतना ही कर सकते हैं कि आए एपिसोड उसको देखें और उसके बारे में चर्चा कर लें, बस इतना ही। ये बताना कि हाँ यार ये ऐसा हो सकता है, मैंने मांगा तो नहीं पढ़ रखी तो मैं आप लोगों को क्या बताऊं कि हाँ क्या होने वाला है, शुक्र है नहीं पढ़ रखी। और मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि आपने जब ये इलेवेंथ और टेंथ एपिसोड देखा है तो आप क्या सोचते हैं इस एनिमे सीरीज के फोर्थ फाइनल सीजन के बारे में। और जिन्होंने मांगा पढ़ रखे भाई साहब कमेंट मत करना, क्योंकि अंदर से बहुत ज़्यादा क्यूरियोसिटी हो चुकी कि आने वाले टाइम में ये जो anime series है, final season है, वो कैसे किस मोड पर जाता है। और उम्मीद करता हूँ कि यार अब तक तो बहुत उम्दा लेवल का गया, आने वाले एपिसोड्स काफ़ी अच्छे जाएं इसके। तो प्लीज़ अपने ओपिनियन मेरे साथ शेयर करना कि आप लोगों को क्या लगता है कि आने वाले आने वाले जो एपिसोड होंगे उसके अंदर क्या होगा, और मांगा पढ़ने वाले प्लीज़ तुम मत करना है। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।